हेलो डियर इस्टुरेंट तोडे वी आप डिसकूस अबाउट फर्स चैप्टर आफ मैथ एक्सराइज 1.1 इसमें इस चैप्टर में आपको इंडियन नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ना है इंडियन नंबर सिस्टम के अगॉर्डिंग उनकी प्लीस वैलू क्या होती है उन जो वैलू लिखते हैं वो इस तरीके से लिखते हैं वाज एस ऐस हंड्रेट लेन-ताउजन्ड अगेंटन में लैक टें लैक औन करोण करोण अट अं ऎरब आध आद सोऑन बट अब हमें अको के जोग्व Kingdom में अभी करोऑ तक ही पढ़ना है ठीक है यह तो इसमें क्या होता है इसके according हम जैसे कोई number हम लिख लेते हैं यहाँ पर 567284056 ठीक है यह आपका एक number बन गया भी हमने randomly यह कोई number ले लिया है अब अगर हमें इसको Indian number system के according इसमें commas लगाने हैं तो हम इसको कैसे लगाएंगे first of all यहाँ पर देखें क्या होता है Indian number system के according पहला comma जो लगता है right hand से हम counting करना start करते हैं पहला comma हमारा three digit पर लगता है one two three यहाँ पर आपका एक comma लगया इसके बाद जितने commas लगते हैं वो two two digit पर लगते हैं one two one two again अगर इसके आगे कोई number होता तो फिर यहाँ पर लग जाता comma but कोई number नहीं है तो हम इसको ऐसे छोड़ देंगे यह आपका Indian number system के according यहां पर यहां पर कॉमा लगाते हैं इस तरीके से तो आपके exercise जो है exercise 1.1 इसमें देखिए question दिया क्या है यहां पर देखिए first question आपका जो है write the following number correctly according to the Indian number system Indian number system के according इसको correctly लिखना है correcting के मतलब यहां पर कॉमा लगा के आपको लिखना है ठीक है तो चलिए यहां पर वैसा कुछ हमें place value chart वगरा नहीं बना रहा है normal जैसे हम अभी मैंने आपको बता है यहां पर कॉमा लगाना है ऐसे आपको कॉमा लगा देना है तो यहां पर मैं आपका question number first ले रही हूं first का equation 2 5 6 8 7 9 यह आपका यहां पर digit दिया गया है अब इसमें कॉमा हमें maintain करना है कॉमा कैसे लगाएंगे हम first comment मैंने आपको बताया है कि हम right hand से count करते हैं यहां पर पहला कॉमा लग जाता है अगें जितने कॉमा लगते हैं वो two two digit पर लगते हैं तो two digit के बाद six और five के बाद यहां पर एक कॉमा लगाने के ज़रूत नहीं क्योंकि two के बाद यहां पर कोई digit ही नहीं है ठीक तो यह आपका first question ऐसे ही आपको करने हैं इसमें देखिए a to o a से लेके o तक के question दिये गया है इसको आप same इसी basis पर करेंगे एक question मैं और आपको यहां पर बता देती हूँ question number o question number o में आपको क्या यहां पर लिखा गया है 50164 3289 ठीक है अभी इसमें हम कॉमा मेंटेन करेंगे तो क्या हो जाएगा 982 यह थ्री डिजिट हो गया यहां पर एक कॉमा लगाया 3 4 यहां पर दो डिजिट हो गया फिर 6 और 1 टू डिजिट और इसके बाद हमें कॉमा लगाने की ज़रूरत नहीं है यह आपको कॉमा मेंटेन हो गया ठीक है आई ओप आपको यह कॉमा में आगया है यह बहुत इजी कॉमा अपने फोर्थ क्लास में पढ़ा है इसके बास सेकेंड कॉमा में हम देखते हैं इसमें आपको करना है पुट कॉमा अकॉरिंग टू दा इंडियन प्लेस वैलू चार्ट एंड राइट दा फॉलोइंग नंबर्स इन वर्थ ठीक है एक चीज़ और आप लोग ध्यान दीजेगा जहां पर अगर कुछ ऐसा ना लिखा रहे है कि कोई भी नंबर सिस्टम के बारे में नहीं लिखा करेंगे तो इस कुशन में देखें क्या करना है कॉमा कुट करना है इंडियन प्लेस वैलू चार्ट के एकॉर्डिंग एंड राइट दा फॉलोइंग नंबर्स इन वर्थ और इन नंबर्स को वर्थ में भी लिखना है वर्थ का मतलब यहां पर जैसे हम नंबर्स नेम सबसे पहले आप इसमें कॉमा मेंटेन कर लो 958 यह थ्री डिजिट हो गया यहां पर एक कॉमा लगा आपका 23 एक कॉमा यहां पर और यह 6 ठीक 6 इसके बाद कॉमा यहां पर देन 3 2 and 859 यह क्या हो गया इसको एक बार हम पढ़ते हैं देखते हैं यह क्या लिखा गया है यहां से काउंट करेंगे 1 stence 100,000, 10,000 लैक ठीक है तो यह क्या हो गया 6,32,859 ठीक है क्या हो गया 6,32,859 इसको मैं लिखते हूँ यहां पर देखें यहां पर मैंने इस question को words में लिख दिया है कॉमा लगा है इसके बाद इसको words में लिखा है क्या हो गया 6,32,859 ठीक है ऐसे आपको जो आपके यहां पर rest question है same आपको ऐसे ही करना है एक question मैं आपको और बता देखें तो question number N question number N लेके चलते हैं इसको मैं write down कर लेती हूँ then आपको यहां पर समझाते हैं इसको यहां देखें question आपका लिखा गया question number N है यह इसमें क्या digit दी गई है 265439206 कॉमा में लगा है Indian number system के according यहां पर 602 के बाद कॉमा then 3 और 9 के बाद कॉमा and 5 4 और 5 के बाद यहां पर कॉमा हो गया 6 and 2 तो क्या हो गया यह 26 करोण 54,39,206 ठीक है यह words में लिखा है 26 करोण 54,39,206 ठीक है then अगला question हम देखते हैं अगले question में आपको क्या करना है यहां पर आपको words में दिया गया है write the following in numerals इसको numbers form में convert करना है and comma भी लगाना put comma according to the Indian place value chart then इसमें आपको comma भी लगाना है पहला question में यहां पर पढ़ रही हूं 4,20,329 ठीक है चलिए इसको write कर लेते हैं पहले देखे student यहां पर मैंने आपके दो question लिखे हुए है question number 3 का A number question and G number question में क्या दिया गया है 4,20,329 जैसे ही question में लिखा गया है वैसे आप लिख दो यहां पर वोन्स तेंस हंड़ेट थाउजन तें ताउजन लेक लेक तक की वैलू आपकी है और एक बार इनकी प्लेस चेक कर लिखे लेजेए फोर लेक है करेक्ट है 20,000 है ये भी correct है 20,000 की जगह पे है and 300, 300 की place पे है and 29 ये 29 हमारा 10s और 1s की जगह पे है correct again G number question आपका है यहाँ पे 47,34,27,236 ठीक है तो same आपको जैसे ये question किया है ऐसे ही करना बट इसमें करोन की value add हो गई है अभी तक यहाँ पे आपने lakh का किया था यहाँ पे करोन भी आ गया है तो 47 करोन आपने 47 लिख दिया again 34 lakh यहाँ पे 34 lakh हो गया और इसके बाद क्या दिये 27,000 27,000 लिख दिया मैंने and 236 236 इसकी value एक बार आप चेक कर लीजे अब इसमें कॉमा जैसे आपने पहले पुट किया था वैसे ही कॉमा यहाँ पे भी लगाना है आप राइट हैंड साइट से काउंट करोगे थ्री डिजिट के बाद पहला कॉमा अगें जितने कॉमा आप लगाओगे वो सब टू-टू डिजिट पे रहेंगे ठीक हैं आपको यह चैप्टर समझ में आया हो अभी आपका जो वर्क है आप इस चैप्टर को सॉल्व करेंगे अपने फियर कॉपी में और अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता तो आप यूटूब चैनल पर अपने कमेंट करिएगा वहां कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना क्वेरी महा पर डाल सकते हैं अधरवाई आप मुझसे कॉंटेक्ट भी कर सकते हैं ठीक है चलिए इसके बाद हम अगली वीडियो मिलेंगे अगले एक्सरसाइज के साथ ठीक है